हे गाइस तो आज मैं आप सभी के लिए Soul Land 2 के एपिसोड 47 के नोवेल को एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो I hope ये एक्सप्लेनेशन आप सभी को पसंद आएगा। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि मैं आप सभी से वीडियो के लास्ट में कुछ कहना चाहता हूं, तो आप सभी वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलिए फिलहाल हम अपने एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि जो श्रेक डेविल होते हैं वो अपने फाइट को जीत जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर मौजूद बंदे काफी ज्यादा खुश हो चुके थे। साथ ही जो एम्परर होते हैं वो श्रेक डेविल को उनका जो रिवॉर्ड होता है वो भी दे देते हैं। साथ ही हमने ये भी देखा था कि वहाँ पर एक बंदा आ चुका था जो कि युवा को अपने साथ में ले जाना चाहता था। युवा उसके साथ में जाने से मना कर देता है, जिससे वो बंदा काफी गुस्सा हो चुका था और युवा पर अटैक करने वाला था, पर मास्टर उसको रोक देते हैं और उसको डराकर वहां से भगा देते हैं। और इसके बाद वो सभी वहां से अपने श्रेक एकेडमी के लिए निकल चुके थे। अगले सीन में हमें पोसाइडन हॉल का सीन दिखाया जाता है, जहां पर हमें जियाओटिया को दिखाया जाता है जो कि बेड पर पड़ी होती है और हमें दिखाया जाता है कि उसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी। जहां पर हमें मास्टर यान को दिखाया जाता है जो कि इसकी वजह से काफी ज्यादा परेशान होते हैं और वो मास्टर मूला से कहते हैं कि आप अपने होली पावर का यूज करके भी इसको ठीक नहीं कर पा रहे हैं और अगर ऐसा ही चलता रहा तो बहुत ही जल्दी जो जियाओटियाओ है वो एक इविल कल्टीवेटर के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी, जिसके बाद इसको रोक पाना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। जहां पर हम मास्टर मूला को देखते हैं जो कि कहते हैं कि हाँ, मैं भी इसके बारे में जानता हूं और मैं जानता हूं कि अगर जियाओटियाओ यहाँ पर इविल कल्टीवेटर बन जाती है तो इसकी वजह से उसकी पावर काफी ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि अभी के टाइम में पूरी कॉन्टिनेंट में ऐसा कोई भी बंदा मौजूद नहीं है जिसके पास में इतने खतरनाक आग की पावर मौजूद हो, क्योंकि अभी के टाइम में जियाओटियाओ के पास में जो भी फायर की पावर है वो काफी ज्यादा है और वो काफी ज्यादा खतरनाक भी है। मास्टर यान तो काफी ज्यादा परेशान होते हैं और वो कहते हैं कि आखिर हम जियाओटियाओ को कैसे बचा पाएंगे। जहाँ पर हम मास्टर मूला को दिखाया जाता है जो कि उससे कहते हैं कि हम इसके बारे में कुछ भी नहीं कर सकते हैं और कहते हैं कि हमारे पास में दो ही रास्ता है, जिसमें से जो पहला रास्ता है उसमें जियाओटियाओ को खुद पर कंट्रोल पाना होगा और उसको खुद ही अपने फायर को अपने कंट्रोल में करना होगा। अगर वो ऐसा कर लेती है तो वो काफी आसानी के साथ में इससे बच सकती है। और जो दूसरा रास्ता है उसमें हमें उस स्वॉर्ड का शोधन करना होगा और हमें इसके तोड़ के बारे में पता लगाना होगा। अगर हम इसमें कामयाब हो जाते हैं तो हम काफी आसानी के साथ में जियाओटियाओ को बचा सकते हैं, जो सुनकर मास्टर यान भी काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे, क्योंकि उनके पास में कोई भी रास्ता मौजूद नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर जो ब्लैक और व्हाइट स्वॉर्ड मौजूद था उस पर शोध करना काफी ज्यादा मुश्किल था। और साथ ही जियाओटिया भी ऐसी कंडीशन में नहीं थी कि वो खुद के पावर पर खुद ही कंट्रोल कर पाए और वो इसकी वजह से काफी ज्यादा परेशान हो रहे होते हैं। जहाँ पर हमें मास्टर मूलान को दिखाया जाता है जो कि उससे कहते हैं कि तुम्हें इसके बारे में टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है और वो उससे कहते हैं कि मैंने सुना है कि हमारे श्रेक एकेडमी के जो भी बंदे हैं वो अपने कंपटीशन को जीत चुके हैं, तो तुम्हें जाकर उनके लिए प्राइज को रेडी करना चाहिए और उनके स्वागत का इंतजाम करना चाहिए। जहां पर हमें मास्टर यान को दिखाया जाता है जो कि मास्टर मूलान से कहते हैं कि आपको इसके बारे में टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने इसके बारे में पहले से ही प्लान को बना लिया है और उनको क्या-क्या देना है इसके बारे में मैंने पहले से ही डिसाइड कर लिया है। जो सुनकर मास्टर मूलान उससे कहते हैं कि अरे भाई तुम तो काफी ज्यादा आगे निकले। तो अगले सीन में हमें श्रेक एकेडमी के बंदों को दिखाया जाता है जो कि वापस आ चुके थे, जहां पर हमें श्रेक एकेडमी के मास्टर्स को दिखाया जाता है जो कि उनका वेलकम करने के लिए दरवाजे पर खड़े होते हैं और वो सभी काफी ज्यादा खुश भी होते हैं। जहां पर हमें युवाओं के मास्टर को दिखाया जाता है जो कि आगे बढ़ते हैं और वो अपने स्टूडेंट को काफी ज्यादा चेयर करते हैं और वो अपने डिसाइबल के काम से काफी ज्यादा खुश होते हैं और वो सभी वहाँ पर काफी ज्यादा खुश होते हैं और वहाँ पर जितने भी मास्टर मौजूद होते हैं वो सभी उनकी काफी ज्यादा तारीफ करते हैं। तभी हमें मास्टर यान को दिखाया जाता है जो कि उन सभी से कहते हैं कि तुम सभी को मेरे साथ में पोसाइडन हॉल के अंदर चलना होगा, क्योंकि तुम्हें वहाँ पर रिवॉर्ड मिलने वाला है। जो सुनकर वो सभी काफी ज्यादा खुश हो चुके थे और वो सभी उसके साथ में वहाँ के लिए निकल चुके थे। तो अगले सीन में हमें उन सभी बंदों को दिखाया जाता है जो कि पोसाइडन हॉल के बाहर आ चुके थे, जहां पर हमें श्रेक एकेडमी के बंदों को दिखाया जाता है जो कि यहां पर आने के बाद काफी ज्यादा खुश हो चुके थे। और गाइस मैं यहां पर युवाओं के टीम के बारे में बात कर रहा हूं क्योंकि वो यहाँ पर पहली बार आए हैं। जहाँ पर हमें युवा और वोंगडोंग को दिखाया जाता है जो कि यहाँ के पावर को महसूस करके काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे, क्योंकि यहाँ पर लाइट का पावर रिलीज हो रहा था जो कि काफी ज्यादा वार्म था और वो जैसे ही उनके शरीर के साथ में टकरा रहा था वैसे ही उनकी पावर काफी ज्यादा बढ़ रही थी और उनके जितने भी जख्म होते हैं वो सभी हील हो रहे होते हैं और उनको काफी ज्यादा मजा भी आ रहा था, जिसकी वजह से वो सभी काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे। और वो कहते हैं कि यहाँ पर जो भी बंदा है जो कि अपने पावर को रिलीज कर रहा है वो काफी ज्यादा पावरफुल होगा। साथ ही हमें युवाओं के कॉन्शियसनेस के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहां पर हमें उसके दोनों बिस्टों को दिखाया जाता है जो कि इस पावर को महसूस करके काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे और वो कहते हैं कि यहाँ पर जो भी बंदा मौजूद है जो कि अपने पावर को रिलीज कर रहा है वो काफी ज्यादा पावरफुल है, तो हमें काफी ज्यादा सतर्क रहना होगा, नहीं तो हम उसके सामने आ सकते हैं। जहां पर हमें मास्टर यान को दिखाया जाता है जो कि उन सभी को अपने साथ में अंदर चलने को बोलता है, जो सुनकर वो सभी उसके साथ में अंदर निकल जाते हैं। तो अगले सीन में हमें उन सभी को दिखाया जाता है जो कि हॉल के अंदर आ चुके होते हैं, जहां पर हमें मास्टर यान को दिखाया जाता है जो कि उन सभी का काफी ज्यादा तारीफ करता है और कहता है कि तुम सभी ने वहां पर काफी ज्यादा अच्छा काम किया था। इसके बाद वो वहां पर दाई वैंग का नाम लेता है, साथ ही वो आइस गर्ल का भी नाम लेता है, जो सुनकर वो दोनों आगे बढ़ जाते हैं और वो उसके पास में आ चुके थे। जहां पर हमें यान को दिखाया जाता है जो कि उन दोनों पर गुस्सा करना स्टार्ट कर देता है और वो उन पर काफी ज्यादा गुस्सा हो रहा था और वो उनसे कहता है कि तुम सभी वहां पर काफी ज्यादा लापरवाही कर रहे थे, क्योंकि तुम्हारे लापरवाही की वजह से वहाँ पर तुम्हारे जितने भी टीममेट थे वो सभी काफी ज्यादा जख्मी हो चुके थे, क्योंकि तुम सभी ने वहाँ पर अपने अपोनेंट को काफी ज्यादा कम आका था। और गाइस हमने फाइट में देखा भी था कि जो दाई हैंग था वो काफी ज्यादा जज्बाती हो चुका था और वो जज्बाती होकर मेंग के साथ में फाइट कर रहा था, जिसकी वजह से जो मेंग थी उसने उसकी हालत काफी ज्यादा खराब कर दी थी, जिसकी वजह से वो एक फाइट के बाद दूसरा फाइट नहीं लड़ पाया था। इसी की वजह से जो मास्टर होते हैं वो उस पर काफी ज्यादा गुस्सा कर रहे थे। साथ ही जो आइस गर्ल थी वो भी वहां पर कुछ खास सपोर्ट नहीं कर पाई थी, जिसकी वजह से मास्टर उस पर भी काफी ज्यादा गुस्सा कर रहे थे। और वो कहते हैं कि तुम दोनों वहां पर सीनियर डिसाइबल थे, पर इसके बाद भी तुम दोनों को अपने जूनियर पर वहां पर डिपेंड रहना पड़ा, जो कि काफी ज्यादा शर्मनाक बात है। और तुमने यहाँ पर काफी बड़ी गलती की है, जो सुनकर वो दोनों काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे। और सच में उन दोनों ने गलती की थी, जिसकी वजह से वो दोनों मास्टर से माफी मांगते हैं। जहाँ पर हमें मास्टर को दिखाया जाता है जो कि कहते हैं कि ठीक है ठीक है, तुमने वहाँ पर भले ही गलती की थी, पर तुम दोनों ने वहाँ पर काफी ज्यादा कंट्रीब्यूशन भी किया था, जिसकी वजह से मैं तुम दोनों को माफ करता हूँ। वहाँ पर आउटर एकेडमी के जितने भी बंदे मौजूद होते हैं वो मास्टर को इतने ज्यादा गुस्से में देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे। और वो कहते हैं कि मास्टर यान जो है वो काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट है। जहाँ पर मास्टर यान को दिखाया जाता है और वो भी इसके बारे में समझ जाते हैं कि यहाँ पर जितने भी बंदे मौजूद हैं उनको लग रहा है कि मैं काफी ज्यादा चिड़चिड़ा हूँ। और इसके बाद वो उन सभी से कहते हैं कि तुम सभी को इसके बारे में टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। और कहते हैं कि हम काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट है, क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो इसकी वजह से हमारे जो भी श्रेक डेविल होंगे वो काफी ज्यादा कमजोर हो जाएंगे। इसके बाद वो मास्टर को वहां पर आगे बुलाता है, जहां पर हमें मास्टर को दिखाया जाता है जो कि आगे चली जाती है, जहां पर हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि उसे कहता है कि तुम्हें वहां पर श्रेक एकेडमी का नेतृत्व करने के लिए भेजा गया था और तुमने वहां पर अपना काम काफी ज्यादा अच्छे तरीके से किया था, जिसकी वजह से तुमको प्रमोट किया जाता है और अब के बाद तुम इनर एकेडमी के अंदर भी आकर बच्चों को पढ़ा सकती हो। अब इस बात को सुनकर जो मास्टर होती है वो काफी ज्यादा खुश हो जाती है और इसके बाद वो कहती है कि नहीं, मैं इसकी हकदार नहीं हूँ, क्योंकि यहाँ पर जितने भी बच्चे थे उन्होंने काफी ज्यादा मेहनत किया था और उन्होंने मेहनत करके इस फाइट को जीता है, तो मेरा इसमें कंट्रीब्यूशन नहीं है। जहाँ पर हमें मास्टर यान को दिखाया जाता है जो कि उसे कहते हैं कि तुम्हें ज्यादा शर्माने की जरूरत नहीं है और कहते हैं कि तुमने भी वहाँ पर काफी ज्यादा कंट्रीब्यूशन किया है, जिसकी वजह से तुम्हें ये लेना ही पड़ेगा, जो सुनकर वो उसके बात को मान जाती है। तो अगले सीन में हम मास्टर यान को देखते हैं जो कि आउटर एकेडमी के तीनों बंदों को आगे बुलाते हैं, जिसमें से युवा वोंगडोंग और जियाओ जियाओ होते हैं और वो आगे चले जाते हैं, जहाँ पर हम मास्टर यान को देखते हैं जो कि उनसे कहते हैं कि तुम तीनों ने वहां पर काफी ज्यादा अच्छा काम किया था, जिसकी वजह से हम एक प्राइज देने वाले हैं, जो सुनकर वो तीनों काफी ज्यादा खुश हो चुके थे। इसके बाद मास्टर उनको प्राइज के बारे में बताते हैं जो कि सोल बोन होने वाला था और उन तीनों के एक एक सोल बोन मिलने वाला था, जिसकी वजह से वो तीनों काफ़ी ज़्यादा खुश हो चुके थे। और वो मास्टर को थैंक्स बोलते हैं। मास्टर उसे कहते हैं कि तुम्हें मुझे थैंक्स बोलने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुम तीनों बंदों ने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम किया था। क्योंकि अगर तुम तीनों यहाँ पर फाइट में सपोर्ट नहीं करते तो हम इस मैच को कभी भी नहीं जीत पाते। जो सुनकर वो तीनों भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो चुके थे और वो रिवॉर्ड लेने के लिए रेडी हो चुके थे। तभी हमें मास्टर यान को दिखाया जाता है, जो कि प्रिंसिपल से कहते हैं कि प्रिंसिपल, क्या आप इनके साथ में भी कुछ बातें करना चाहते हैं? जो सुनकर वो सभी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुके थे। और इसके बाद वो सभी कहते हैं कि आखिर ये कैसे हो सकता है, हम यहाँ पर कब से मौजूद है पर हमने अभी तक यहाँ पर किसी भी बंदे को नहीं देखा था। तभी हमें वहाँ पर एक बूढ़े के आवाज़ को सुनाया जाता है, जो कि कहते हैं कि हाँ, मैं यहाँ पर इन सभी बंदों के साथ में बातें करना चाहता हूँ। और इसके बाद वो उन सभी को कांग्रेस बोलते हैं और कहते हैं कि तुम सभी ने यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम किया था। और इसके बाद वो वहाँ पर मौजूद बंदों से कहते हैं कि ठीक है, तुम सभी यहाँ से जा सकते हो। पर वो वहाँ पर युवा और वोंगडोंग को रोक देते हैं और कहते हैं कि तुम दोनों यहाँ पर रहकर मेरे साथ में कुछ दिनों तक प्रैक्टिस करने वाले हो, जिस पर वो दोनों उसके बात को मान जाते हैं। तो अगले सिनेमा में दिखाया जाता है कि वहाँ पर जितने भी बंदे आए थे वो सभी वहाँ से निकल चुके थे और जो वोंगडोंग और युवा होते हैं वो वहाँ पर बचे होते हैं। और इसके बाद वो प्रिंसिपल के पास में आते हैं, जहाँ पर हमें प्रिंसिपल को दिखाया जाता है, जो कि उन दोनों से कहते हैं कि सच में तुम दोनों काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हो, क्योंकि तुम दोनों ने फाइट के अंदर काफ़ी ज़्यादा तबाही मचा दिया था। और हमें दिखाया जाता है कि जो लाइट की पावर वहाँ पर रिलीज हो रही थी वो इसी मास्टर के अंदर से रिलीज हो रही थी, जो देखकर वो दोनों काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुके थे और वो समझ चुके थे कि उनके सामने जो भी बंदा मौजूद है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और इसकी पावर इतनी ज़्यादा है कि हम इसके बारे में अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। अब उन दोनों बंदों को इतना ज़्यादा डरता हुआ देखकर वो बूढ़ा काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि जब तुम वहाँ पर बैटल अरीना के अंदर अपने से भी ज़्यादा पावरफुल बंदों के साथ में फाइट कर रहे थे तो तुम दोनों वहाँ पर थोड़ा सा भी नहीं डरे थे, तो आखिर तुम दोनों मुझसे क्यों डर रही हो? और इसके बाद वो युवा को आगे बुलाते हैं और वो उसे कहता है कि ठीक है, तुम मुझे खड़े होने में मेरी मदद करो। युवा उसको खड़े होने में मदद कर देता है और वो इस बात को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो चुका था, क्योंकि वो जो बूढ़ा आदमी था वो वही आदमी था जो कि युवा के घर के बाहर बैठा रहा करता था और युवा उससे काफ़ी ज़्यादा बातें भी किया करता था। तो गाइस, अगर आप सभी सोल लैंड को काफ़ी ज़्यादा समय से देख रहे हो तो आपको इस बुढ़े के बारे में पहले से ही पता होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जहाँ पर हमें युवा को दिखाया जाता है जो कि अपने सामने वाले मास्टर को देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था। मास्टर उसे कहते हैं कि तुमको मुझसे डरने की कोई भी जरूरत नहीं है और वो उसे कहते हैं कि हम दोनों तो साथ में दोस्त हैं, जो सुनकर युवा भी काफी ज्यादा हैरान हो चुका था। वोंगडोंग तो काफी ज्यादा हैरान हो चुकी थी और उसको इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था और वो कहती है कि ये बूढ़ा जो कि हमेशा वहां पर नालायकों की तरह बैठा रहा करता था वो तो हमारा इनर एकेडमी का प्रिंसिपल निकल चुका है और वो इसकी वजह से काफी ज्यादा शर्मा भी रही होती है, क्योंकि उसने कभी भी उस पर ध्यान नहीं दिया था। बस जो युवा था वही हमेशा उस बूढ़े पर ध्यान दिया करता था। और इसी के साथ में इस नोवेल का एक्सप्लेनेशन हम यहीं पर खत्म करेंगे। तो गाइस मैं आप सभी को जो बताने वाला था वो ये है कि आज के बाद आप सभी को थ्रोन ऑफ सील का एक्सप्लेनेशन लेट देखने को मिलेगा और आज जो थ्रोन ऑफ सील का एपिसोड आने वाला था मैं उसको एक्सप्लेन करके आज नहीं डालूंगा। तो गाइस आप सभी को टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, थ्रोन ऑफ सील का एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा लेट होगा, पर मैं आप सभी के लिए थ्रोन ऑफ सील को एक्सप्लेन करना नहीं छोड़ूंगा, भले ही उस पर व्यू आए या ना आए, पर मैं आप सभी के लिए थ्रोन ऑफ सील को एक्सप्लेन करना जारी रखूंगा और आप सभी को टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। बीटीटीएस साथ ही साथ जो Soul Land 2 का एक्सप्लेनेशन है वो आप सभी को टाइम टू टाइम देखने को मिलेगा।